पिर आपके अपने चैनल राजबना व्लोग्स में है आज एक जा रहे हैं ब्यूटिफुल लोकेशन के लिए कुछ आफ रोडिंग करने के लिए कुछ नजारे देखने के लिए मेरे साथ है और नर्पत जो आप मेरी एक पहले वीडियो में देख चुके एक छोटी सी राइड करी थी नर्पत ने मेरे साथ में तो आज फिर जा रहे हैं एक खुबसुरस सी लोकेशन के लिए डैजट का नजारा पाने के लिए और थोड़ी से ओफ रोटिंग और मज़ा लेने के लिए तो बस निकलते हैं टाइम कुछ हो रहा है भी डाई वजे के आसपास तो दो डाई तीन गंटे हैं हमारे पास में जब तक संसेट होता है तो चलते हैं करनों पास में रहा है तो चलते हैं अप्रोडिंग के चक्कर के अंदर लग गए एक वायर पड़ा था रोड के उपड़ जो यह अपनी चेन के द्वारा सीधा इंजन के महां तक पहुंच चुक है यह तो अच्छा है हमारे SP चीता साथ में तो और यह नुक्सान हो गया चेन का कमर तूट चुका है और भारी नुक्सान एक छोटे से तार ने इतना बड़ा नुक्सान कर दिया अगली चेन तक भी गया हो है अब इसको निखाए में लाए कि यह पर इतने सारे वायर पठक रखे थे एक वायर गाड़ी इंदर घुजग्या टायर से चेन में गूमता हुआ चेन के साथ इंजन में जाकर के इंजन से वापस टन हो करके इतनी सारा लपेटनी आ चुका है कि देखो इतनी कोशिश के बाद में भी निकल पा रहे हैं यह इतना सारा वायर है जो कि पूरा और अभी तक तो इतना और भी निकल सकता है देखो किते इस अपना चेन का जो उपर का कवार है यह तूट चुका है और यह आतों के आलात हो चुकी है अब चलते हैं सामने वाला जो इसी के अंदर ओफ रोडिंग के लिए थे तो राइट तो ओन है चाहे कितनी में मशकता है लेकिन राइट तो चलेगी आगे कर दो जादा उपन निजा पाए तुम्हारा भाई जा रहा है पिंटु भाई एस पिंटी तो जा रहा है आप क्यार अब वो जा रही है तीवियस बुलड तो आजे रस्ते से वापस आई है तब टीविस को देखते कहा तक जाती है और एक रस्ता और आगे से वहां से ट्राय करेंगे कहा तक जाती है तो अभी इसको ट्राय करते है इस बार आज सब फुल ओफ रोडिंग होगी रिकिस्तान के बर्फटरंडग में। झाल झाल कि यहां पर और यह इदर से उदर डोले जा रहे हैं यह इस पी चीता पता नहीं क्या कर रहे हैं इस पी चीता के सिक्टेस हो चुकी है गाड़ी इसकी और आके नहीं जा सकती और यह यह पूरी यह पूरी लोकेशन है जहां पर अभी हम बैठे हैं यह एकदम पूरा जंगल है जहां पर सिफ हम और हम ही है रस्ते तो ही नहीं पूरे रहें गड़े चल रही हैं तो दोस्तों निकल रहे हैं अपने घर के लिए सफर हो चुका है और काफी कुछ मज़ा आया आज के टूर में बस वो थोड़ा सा नुकसान हो चुका था चेन का कवर तूड़ गया है और उसमें वो तारवार फसने की वज़े से हुआ था तो वो करेंगे वो